अमृतसर ट्रेन हादसे को करीब एक सप्ताह हो गया, जिसमें रावण दहन के दौरान इकसठ लोगों की मौत हो चुकी थी, जबकि 100 से अधिक लोग घायल हो गए थे। भले ही अमृतसर ट्रेन हादसे में रेलवे ने अपनी ज़िम्मेदारी से पल्ला झाड़ लिया हो, परंतु इस घटना के चलते रेल प्रशासन ने बड़ी सीख ली है। घटना के एक सप्ताह के बाद ही रेल प्रशासन ने आदेश जारी किए और रेल प्रशासन से जुड़े सभी लोगों की ज़िम्मेदारी तय कर दी है। इसके साथ ही यह बात भी स्पष्ट कर दी कि किसी भी स्तर की लापरवाही को रेल प्रशासन बर्दाश्त नहीं करेगा। जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ तुरंत कार्रवाई की जाएगी। रेल प्रशासन ने अमृतसर रेल हादसे से सबक लेते हुए रेल प्रशासन दिल्ली मंडल ने एक आदेश जारी किया और सबकी ज़िम्मेदारी तय कर दी है। इस मामले में रेल प्रशासन ने कीमैन से लेकर स्टेशन मास्टर तक की ज़िम्मेदारी तय कर दी है। लोको पायलट व गार्ड को यह पूरी तरह से सुनिश्चित करना होगा कि रेलवे ट्रैक के आसपास कोई व्यक्ति या भीड़ न हो। ट्रैक के आसपास भीड़ दिखने और त्यौहार आदि के आयोजन पर स्पीड को कम रखे और लगातार हॉर्न बजाते रहे ताकि ट्रैक पर लोगों को ट्रेन के आने का पता चल सके। गेटमैन को ट्रैक के पास भीड़ दिखने पर और किसी आयोजन के होने की जानकारी नजदीकी स्टेशन को देनी होगी। इसका मतलब यह है कि station master, gateman, loco pilot, guard या किसी से भी सूचना मिलने पर जीआरपी और लोकल पुलिस को बताना होगा। इतना ही नहीं, आरपीएफ को भी यह आदेश दिए गए हैं कि किसी भी वजह से ट्रैक पर भीड़ दिखे तो इस बात की जानकारी तुरंत रेलवे अधिकारियों को दे। इसके चलते रेल प्रशासन रेलवे ट्रैक के पास हो रहे सामाजिक व धार्मिक संगठनों के आयोजनों की सूचना समय से पहले देने को कहेगा। इसके साथ ही रेलवे अफसरों को यह आदेश किया दिया गया है कि वे उन जगहों की लिस्ट बनाएँ और उन्हें चिन्हित करें जहां ट्रैक के पास हर साल आयोजन होते हैं, ताकि फिर से अमृतसर जैसा कोई रेल हादसा न हो पाए। आपको बता दें कि पिछले सप्ताह अमृतसर में जोड़ा फाटक पर रावण दहन के दौरान बड़ा हादसा हो गया था। जालंधर अमृतसर डीएमयू ट्रेन की चपेट में आने से बासठ लोगों की कटकर मौत हो गई थी। इस हादसे के बाद देश भर में इसकी निंदा की गई और पंजाब सरकार के साथ रेलवे प्रशासन पर भी सवाल उठाए गए। इस मामले पर अब कई स्तरों पर जांच की जा रही है।